मरकुस रचित सुसमचार तेरवा अध्याय जब मैं मंदिर से निकल रहा था तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा हे गुरू देख कैसे कैसे पत्थर और कैसे कैसे भवन है कीशु ने उससे कहा क्या तुम ये बड़े बड़े भवन देखते हो यहां पत्थर पर पत्थर भी बचा न रहेगा जो ढ़ाया न जाएगा जब मैं जैतून के पहाड पर मंदिर के सामने बैठा था तो पत्रस और याकूब और यहन्ना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा कि हमें बता कि ये बातें कब होंगी और जब ये सारे बातें पूरी होने पर होंगी उस समय का क्या चिन होगा इश्यू उनसे कहने लगा चौकस रहो कि कोई तुम्हें न भरमाए बहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे कि मैं वही हूँ और बहुतों को भरमाएंगे और जब तुम लडाईयां और लडाईयों की चर्चा सुनो तो न घबराना क्योंकि इनका होना आवश्य है परन्त उस समय अंत न होगा क्योंकि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा और हर कहीं भूइन डोल होंगे और अकाल पड़ेंगे यह तो पिड़ाऊं का आरंभ ही होगा परन्त तुम अपने विश्य में चौकस रहो क्योंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौपेंगे और तुम पंचायतों में पीठे जाओगे और मेरे कारण हाक्यमों और राजाओं के आगे खड़े किये जाओगे ताकि उनके लिए गवाही हो पर अवश्य है कि पहले सुसमचार सब जातियों में प्रचार किया जाए जब वे तुम्हें ले जाकर सौपेंगे तो पहले से चिंता ना करना कि हम क्या कहेंगे पर जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए वही कहना क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं हो परंतु पवित्रात्मा है और भाई को भाई और पिता को पुत्र घात के लिए सौपेंगे और लड़के बाले माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे और मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उध्धार होगा सो जब तुम उस उजारने वाली घड़ेंद वस्तु को जहां उचित नहीं वहां खड़ी देखो पढ़ने वाला समझ ले तक जो यहूदिया में हो वे पहाडों पर भाग जाएं जो कोठे पर हो वे अपने घर से कुछ लेने को नीचे न उतरे और न भीतर जाए और जो खेत में हो वे अपना कपला लेने के लिए पीछे न लोटे उन दिनों में जो गर्भवती और दूद्ध पिराती होंगी उनके लिए हाए हाए और प्रात्ना किया करो कि यह जाले में न हो क्योंकि वे दिन ऐसे क्लेश के होंगे कि स्रस्टी के आरम से जो परमेश्वने स्रजी है अब तक न तो हुए और न फिर कभी होंगे और यदि प्रभू इन दिनों को न घटाता तो कोई प्राणी भी न बचता परन्तु उन चुने हुओं के कारण जिनको उसने चुना है उन दिनों को घटाया उस समय यदि कोई तुमसे कहे देखो मसी यहाँ है या देखो वहाँ है तो प्रतीती न करना क्योंकि जूटे मसी और जूटे भविश्य दक्ता उट खड़े होंगे और चिन्ध और अद्भूत काम दिखाएंगे कि यदि हो सके तो चुने हुओं को भी भर्मा दे पर तुम चौकस रहो देखो मैंने तुमें सब बातें पहले ही से कह दी है उन दिनों में उस क्लेश के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा और चांद प्रकाश न देगा और अकाश से तारा गिरने लगेंगे और अकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी तब लोग मनुश के पुत्र को बड़ी सामर्थ और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे उस समय वह अपने दूतों को भेच कर प्रत्थवी के इस छोर से आकाश की उस छोर तक चारों दिशा से अपने चुनहिवे लोगों को इखटे करेगा अंजीर के पेड से यह द्रश्टांत सीखो जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं तो तुम जान लेते हो कि ग्रीश मकाल निकट है इसी रीती से जब तुम इन बातों को होते देखो तो जान लो कि वह निकट है बरन द्वार ही पर है मैं तुम से सच कहता हूँ कि जब तक ये सब बातें न हो लेंगी तब तक यह लोग जाते न रहेंगे आकाश और प्रत्वी टल जाएंगे परन्तु मेरी बातें कभी न टलेंगी उस दिन या उस घड़ी के विशे में कोई नहीं जानता ना स्वर्ग के दूत और ना पुत्र बरन्तु केवल पिता देखो जागते और प्रार्तना करते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि वह समय कब आएगा यह उस मनुष की सी दशा है जो परदेश जाते समय अपना घर छोड़ जाए और अपने दासों को अधिकार दे और हर एक को उसका काम जता दे और द्वारपाल को जागते रहने की आग्या दे इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि घर का स्वामी कब आएगा सांच को या आधिरात को या मुर्ग के बांग देने के समय या भोर को ऐसा नहो कि वह अचानक आकर तुम्हें सोते पाए और जो मैं तुम से कहता हूँ वही सब से कहता हूँ जाकते रहो